tata consumer को डिस्कस कर लेते हैं और जिस तरीके का फियर चल रहा है कोविड की वजह से, बेशक इंडिया में कोई ऐसे केसेस नहीं है ओमिक्रॉन के, लेकिन फिर भी तो थोड़ा फियर है। उसकी वजह से जो डिफेंसिव स्टॉक हैं, डिफेंसिव सेक्टर हैं, जैसे भाई एफएमसीजी, जैसे भाई अपना IT, जैसे भाई फार्मा, तो यहाँ पर तेज़ी देखने को मिल सकती है। और tata consumer कल मैंने नज़रें बना के रखी थी, काफ़ी गिरावट हो सात सौ के आसपास लेवल, लेकिन वहाँ तक आया नहीं। तो अगेन जो इसका सीएमपी के आसपास चल रहा है, तो यहाँ पर खरीदारी की जा सकती है। सात सौ पचास रुपये से जो सीएमपी चल रहा है, यहाँ कहीं पर भी आप खरीदारी कर सकते हो, एक डिप लगा सकते हो। बैक ऑफ the mind नीचे एक लेवल और सोच के चल सकते हैं, लेकिन वहां तक आना मुश्किल मुझे दिख रहा है जो छः सौ पचास रुपये का। अभी के लिए भाई ये काफ़ी बढ़िया वैल्यू बाइंग पिक हो जाएगा। एक तो एफएमसीजी स्टॉक है, दूसरा भाई एफएमसीजी में भी ये एग्रेसिव स्टॉक है। जैसे भाई अगर हिंदुस्तान यूनिलीवर नेस्ले की बात करोगे तो वो थोड़ा डिफेंसिव है, इसमें रिटर्न आपको काफ़ी अच्छे मिल सकते हैं, काफ़ी एग्रेसिव स्टॉक है एफएमसीजी का और काफ़ी बढ़िया व्यू है मेरे tata consumer पे। तो यही मेरे व्यू हैं। अगर आपको खरीदारी करनी है एफएमसीजी स्टॉक में तो अभी काफ़ी बढ़िया डिस्काउंटेड लेवल पे है एच भी और tata consumer भी, तो इन दोनों में से चूज़ कर सकते हैं। अगर डिफेंसिव में चाहिए तो एच और अग्रेसिव में चाहिए तो tata consumer. बाकी आपकी मर्जी है, आपका पैसा है, फाइनेंशियल एडवाइजर पूछ सकते हो, अपना एक व्यू बना सकते हो। सुननी सबकी, करनी अपनी। चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो दूसरा शेयर कर देना। जय हिंद दोस्तों।